NCVT राष्ट्रीय व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद, ये पूरे इंडिया के अंदर जो आईटीआई औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान होते हैं उनको सर उनको रन करती है, उनको उनका संचालन करती है। तो बेसिकली हमारा जो Skill India का एक मूवमेंट अभी चल रहा है उसके तहत ये पूरे देश के अंदर अलग-अलग आईटीआई के अंदर कौशल प्रशिक्षण शिविर ऑर्गेनाइज करवा रही होती है। इस वीडियो के अंदर हम एक ज़िले के अंदर जो ये कौशल प्रशिक्षण शिविर होने जा रहा है उसके बारे में डिटेल में जानेंगे। लेकिन अगर आप राजस्थान के या भारत के किसी भी राज्य से ये वीडियो देख रहे हैं तो आप अपने ज़िले के अंदर जो आईटीआई है, औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान है, वहाँ जाकर ऐसी ही फ्री कौशल प्रशिक्षण की स्कीम के बारे में जान सकते हैं। इस वीडियो में हम जयपुर में एक आईटीआई कॉलेज है, महिला आईटीआई कॉलेज है, उसके बारे में जो कि गवर्नमेंट का है, उसके अंदर ये जो कोर्सेज फ्री ऑफ कॉस्ट महिलाओं को करवाए जा रहे हैं इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। अगर आप किसी और क्षेत्र से ये वीडियो देख रहे हैं और आप महिला हैं तो आप भी अपने नज़दीकी महिला औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान जो कि गवर्नमेंट का है उसमें जाकर इस स्कीम के बारे में पता कर सकते हैं। आइए डिस्कस करते हैं कौन से कोर्सेज हैं, क्या उनकी अवधि है। आप सभी का Skilled youth Gurukul के इस एपिसोड में स्वागत है। डियर एसआईजियंस, आइए कंटेंट को डिटेल में डिस्कस करते हैं। ये कोर्सेज महिलाओं के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट हैं और बेसिकली ये कोर्सेज या तो एक साल का कोई कोर्स है या फिर दो साल का कोई कोर्स है। और जब आप इसमें दो साल का कोर्स या ट्रेनिंग पूरी कर लेती हैं तो आपको ट्वेल्थ साइंस के इक्विवेलेंट माना जाएगा कि आपने ट्वेल्थ क्लास जो है वो साइंस सब्जेक्ट से की है। इसमें जो न्यूनतम आयु है, मिनिमम जो सबसे कम एज है वो चौदह साल है, फोर्टीन ईयर्स है। और फोर्टीन ईयर्स से किसी भी एज की महिला इसमें अपना एडमिशन ले सकती है। ये बेसिकली राष्ट्रीय व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद, कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय, भारत सरकार से संबद्ध है। आइए कोर्सेज़ के बारे में जानते हैं। तो बेसिकली जो कोर्सेज़ हैं वो एक या दो साल के कोर्सेज़ हैं। पहला कोर्स इसमें कॉस्मेटोलॉजी है, दूसरा computer operator and programming assistant है, तीसरा Electrician का कोर्स है, चौथा Dress Making का कोर्स है, पांचवा इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक का कोर्स है, छठा फैशन डिज़ाइनिंग टेक्नोलॉजी का कोर्स है, सातवां Fruit & Vegetable Processor है, आठवां interior Design & Decoration है, नौवां Secretrial Practice है जो कि English में कोर्स होगा, दसवां Stenograpy & Secretarial Assistant, ये Hindi में कोर्स रहने वाला है, ग्यारहवां information Communication Techno System Maintenance. तो इस प्रकार ये ग्यारह कोर्सेज हैं जो कि जिनकी सामान्य अवधि या तो एक वर्ष होती है या दो वर्ष होती है। और अगर आप किसी प्राइवेट कॉलेज में या प्राइवेट इंस्टीट्यूट के अंदर ये कोर्स करते हो तो आपको हज़ारों रुपए में फ़ीस वहाँ पे करनी होती है, फ़ीस देनी होती है। बट यहाँ ये कोर्सेज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है।
इस कोर्स में एडमिशन लेने की लास्ट डेट अभी दस सात दो हज़ार तेईस है, दस जुलाई दो हज़ार तेईस है। और ये जो कॉलेज है ये जयपुर में है और इसका नाम राजकीय महिला आईटीआई बनी पार्क थाने के सामने बनी पार्क जयपुर है। कोड इसका दिया हुआ है, आपको दूरभाष नंबर और मोबाइल नंबर भी यहाँ दिए हुए हैं, ईमेल एड्रेस भी दिया हुआ है, एक वेबसाइट नीचे मेंशन की हुई है। आपको ये फॉर्म जो है ये S S O Rajasthan dot gov dot in e Mitra kiosk के माध्यम से भरना है। और अगर आप ई मित्र पर जाती हैं तो उनको ये वीडियो दिखा सकती हैं। इसके अंदर जो लिंक है वो H T T P double dot H T E A P P dot H T E dot Rajasthan dot gov dot in oblique I T I नीचे एक लाइन एडमिशन है। ये लिंक जब आप एक्टिव करेंगी S S O I D के ऊपर तो आपका ये फॉर्म भरने में आसानी रहेगी। फिर वही, आप राजस्थान या भारत के किसी भी राज्य से हैं तो आप अपने ज़िले के महिला आईटीआई के अंदर जो कि गवर्नमेंट का हो उसमें जाकर भी इस स्कीम के बारे में, फ्री ट्रेनिंग स्कीम के बारे में पूछ सकती है। तो इस वीडियो में इतना ही। जितनी भी हमारी फीमेल एस वाई जी एन्स इसमें पार्टिसिपेट करना चाहती हैं, एडमिशन लेना चाहती हैं, ये उनके लिए एक बहुत अच्छा अवसर रहने वाला है। हज़ारों रुपए के कोर्स आपको बिल्कुल फ्री में करवाए जा रहे हैं और ये सारे के सारे जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज हैं। आपको जॉब भी आसानी से मिल सकती है या आप खुद अपना जॉब या अपना रोज़गार खोल सकती हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। शुभकामनाएं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक शेयर भी कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video.